इस खबर के प्रायोजक हैं होटल लेक व्यू किशोर सागर तालाब के सामने।
छतरपुर में एक मुस्लिम महिला को गौसेवा करनी महँगी पड़ रही है, क्योंकि महिला गौसेवा का काम करती है, जिसकी वजह से उसके समाज के लोगों से ताने मारते हैं और भद्दे भद्दे कमेंट करते हैं। इतना ही नहीं, महिला का समाज के लोगों ने बहिष्कार करते हुए उसे आयोजन में बुलाना बंद कर दिया। साथ ही उसके साथ उठना बैठना, मदद करना और कराना दोनों बंद कर दिए हैं। ऐसा नहीं है कि महिला अपने समाज को ना मानती हो, वह नमाज भी अदा करती है, बावजूद इसके भी उसे बहिष्कार झेलना पड़ रहा है, जिसके कारण महिला ने इसकी शिकायत लिखित में कलेक्टर से करते हुए न्याय की गुहार लगाई है। लेकिन महिला का कहना है, मैं गौ सेवा बंद नहीं करूंगी, चाहे समाज से मुझे क्यों ना हटा दिया जाए। इस पूरे मामले को लेकर महिला क्या कहती है, सबसे पहले यह सुन लीजिए।
कार्यक्रम में इसलिए बुलाए जाते हैं क्योंकि हम गौ सेवा करते हैं, इससे कार्यक्रम में नहीं बुलाया जाता। फातिहा वगैरह होती है, देख देख वगैरह होती है तो उनमें नहीं बुलाते हम लोगों को, क्योंकि उन्हें प्रॉब्लम है, गाय वगैरह की सेवा करते हैं हम लोग, तो उसी से उन लोगों को दिक्कत है कि जी लोग गाय वगैरह की सेवा, तो गाय तो एक जीव है, तो उसकी सेवा हर, वो बेजुबान जानवर है, गौ माता है, वो तो भारत देश में हर जगह इंसान बेजुबान जानवर है तो हर इंसान सेवा कर सकता है।
क्यों?
लेकिन क्या है इसका कि हम उसको नहीं छोड़ सकते सेवा करना, वो हमारी पर चार साल से सेवा कर रहे हैं हम लोग उसकी, तो कैसे छोड़ दें उसको हम।
अब समाज ने बुलाना बंद कर दिया, फिर आपने क्या निर्णय लिया है?
हमने ये निर्णय लिया कि हम सेवा करना ना छोड़ेंगे, बुलाए तो ठीक है, नहीं बुलाए तो ठीक है, क्योंकि हमारा तो धर्म इंसानियत है, तो हम वो धर्म निभाएंगे अपना।
हम्म। आपने लिखित शिकायत की है, किस किस को की है?
हाँ, हमने कलेक्ट्रेट में आवेदन दिया था कि कॉलोनी के लोगों को प्रॉब्लम है, हम लोगों से गाय वगैरह को खाना खिलाते हैं तो इन लोगों को दिक्कत होती है कि यहाँ गायें आती हैं, और कुछ लोग तो ताने भी मारते हैं हमें कि गायों को कुत्तों को खाना खिलाती, इस औरत का कुछ काम ही नहीं है।
सुना आपने, महिला का साफ तौर पर यही कहना है कि मैं समाज छोड़ दूंगी लेकिन गौ सेवा बंद नहीं करूंगी। अब हम आपको बताते हैं कि यह महिला कौन है और छतरपुर में कहाँ रहती है। स्क्रीन पर नजर आ रही ये महिला मर्जीमा बानो है, जो कि नए मोहल्ले के पीछे शेख की बगिया मोहल्ले में रहती है, जो कि पिछले चार सालों से गायों की सेवा कर रही है और पन्ना रोड पर स्थित नंदी धाम गौशाला में जाकर गायों की सेवा करके अपना काम करती है और उसकी मदद उनकी 22 वर्षीय बेटी जेनम खान करती है। अपनी मां को रोज़ाना स्कूटर पर बिठाकर गौशाला ले जाती है और वहां पे मां का हाथ बटाते हुए मदद करती है। यह काम रोज़ाना चार घंटे तक किया जाता है, जैसे चारा खिलाना, खिचड़ी खिलाना, भूसा खिलाना एवं समय-समय पर गायों को पानी पिलाना। ये सभी काम महिला और उसकी बेटी किया करती है, जिस कारण से उसके समाज के लोगों को आपत्ति होने लगी है। यही वजह है कि उसे बहिष्कार झेलना पड़ रहा है।
मगर उसके इरादे नेक हैं और पक्के हैं, इसलिए उसका सिर्फ यही कहना है कि चाहे समाज छोड़ दूंगी मगर गौ-सेवा नहीं छोड़ूंगी। उधर इस पूरे मामले को लेकर महिला की बेटी का कहना है कि मैं अपनी मां का साथ दे रही हूं और मां जिस कदम पर जाएंगी उसके पीछे पीछे मैं चलूंगी और उनकी पूरी मदद करूंगी। इस मामले को लेकर महिला की बेटी क्या कहती है, जरा यह भी सुन लीजिए।
सर परेशानी तो यही है कि समाज के जो लोग हैं वो मतलब मम्मी को अलग किए हैं हर जगह से। ना किसी भी त्यौहार में बुलाते हैं हम लोग को यहाँ पे शादी ब्याह सब जगह होता है। तो हम लोग को मतलब उस चीज़ से सबसे अलग ही रखा जाता है। ना हम लोग को किसी चीज़ में पूछा जाता है, ना किसी चीज़ में बुलाया जाता है और ना ही हम लोग का सहयोग किया जाता है किसी भी तरह का। और कोई भी परेशानी दिक्कत वगैरह भी होगी तो कोई हम लोग के लिए नहीं आता है यहाँ पे।
क्यों?
क्योंकि यही हम लोग का क्या है कि हम लोग गइयों की सेवा करते हैं, गायों को खिलाते हैं, नंदी को खिलाते हैं, सबको खिलाते हैं। तो उनको ये दिक्कत है कि आप लोग इतना क्यों करते हो, बल्कि ये इससे ये साबित नहीं होता है कि क्या हिंदू है क्या मुस्लिम है। हमारी मम्मी नमाज़ पढ़ती हैं, हमारी मम्मी पूरा धर्म अपनाए हैं, हर चीज़ करती हैं, पर उन्हें ये लगता है कि आप लोग ये सब कर रहे हो तो आप लोग काफिर तो हो, वो ये कहते हैं।
बेटी का साफ तौर पर यही कहना है कि मैं अपनी मां की मदद कर रही हूं और उन्हें रोज़ाना गौशाला लेकर आती हूं और जो भी मदद होती है मैं पूरी करती हूं। साथ ही यहां पे रहने वाले कर्मचारी का कहना है कि हमारी मैडम यहां पे आके रोज़ाना गायों की सेवा करती हैं और हमारे साथ हाथ बटाती हैं, पूरा काम करती हैं और यहाँ वह चार सालों से लगातार काम कर रही हैं। गौ सेवा करना उन्हें अच्छा लगता है, इसलिए वह गौशाला में रोज़ाना आया करती हैं। इस पूरे मामले को लेकर कर्मचारी की भी बात सुन लीजिए।
हाँ जी बहुत अच्छी। और मैडम तो हर चीज़ में काम बटावे के लाने तैयार हैं। गौ सेवा के लिए आगे के लिए लकड़ियाँ ले आती हैं, आटा की बोरी, सब जोन सी जितनी भी व्यवस्था बनत पूरी मैडम जितनी गौशाला में करती हैं। हमारा जो लगता है कि जी इतना कर लेती, लेकिन गौ गौ के लाने जी जान से लगी जी चार साल से।
कब से जुड़ी हैं? हम्म। किस तरीके की मदद हो पाती है उनसे?
हर चीज़ की मदद है, कोनो चीज़ की हमें परेशानी नहीं है। हमको चार साल हो गए देखत देखत, कोनो चीज़ की परेशानी नहीं है। हर चीज़ चारों का आटा का पोहा का चाउर हर चीज़ की व्यवस्था पूरी फुल है।
सुना आपने कर्मचारी किस तरीके से कह रहा है कि हमारे यहाँ ये मैडम आकर रोज़ाना पिछले चार साल से लगातार गायों की सेवा कर रही हैं और यह मुस्लिम भले हैं लेकिन इनकी मानसिकता सिर्फ सेवा भाव है, इसलिए वह सेवा करने के लिए रोज़ाना गायों के पास चली आती हैं। वरदान एक्सप्रेस के लिए लोकेश चौरसिया के साथ राहुल माली की रिपोर्ट।